जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। Archana ka Krishan gungan चैनल पर आपका स्वागत है। हिंदू पंचांग के अनुसार पुत्रदा एकादशी का व्रत साल में दो बार आता है। पहली पुत्रदा एकादशी का व्रत पौष माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को रखा जाता है। यह एकादशी अंग्रेजी कैलेंडर के अनुसार दिसंबर या जनवरी में आती है और दूसरी पुत्रदा एकादशी का व्रत सावन महीने के शुक्ल पक्ष की एकादशी को रखा जाता है। सावन माह में पड़ने वाली एकादशी का बहुत महत्व होता है। इस व्रत में भगवान विष्णु की पूजा की जाती है। मान्यता है कि श्रावण मास की पुत्रदा एकादशी का व्रत करने से वाजपेय यज्ञ के बराबर पुण्य फल की प्राप्ति होती है। संतानहीन लोगों के लिए यह व्रत शुभ फलदायी माना जाता है। इसके अलावा यदि संतान को किसी प्रकार का कष्ट है तो इस व्रत को रखने से सारे कष्ट दूर हो जाते हैं और संतान दीर्घायु होती है। आइए जानते हैं कि सावन माह की पुत्रदा एकादशी कब है, उसका शुभ मुहूर्त और पूजा विधि के बारे में। पंचांग के अनुसार सावन माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि 26 अगस्त देर रात बारह बजकर आठ मिनट पर शुरू होगी और इसका समापन सताईस अगस्त की रात नौ बजकर बत्तीस मिनट तक मान्य रहेगा। उदय तिथि को देखते हुए सावन पुत्रदा एकादशी का व्रत सत्ताईस अगस्त को ही रखा जाएगा। सावन माह की पुत्रदा एकादशी की पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह के समय है। इसमें सर्वार्थ सिद्धि योग है। इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग सुबह पाँच बजकर छप्पन मिनट से सुबह सात बजकर सोलह मिनट तक रहेगा। सर्वार्थ सिद्धि योग में पूजा सबसे शुभ मानी जाती है। पुत्रदा एकादशी का पारण 28 अगस्त को किया जाएगा। इस दिन व्रत का पारण का समय पाँच बजकर सत्तावन मिनट से सुबह आठ बजकर इकतीस मिनट तक है। इसके बीच कभी भी पारण किया जा सकता है। यदि आप सावन माह की पुत्रदा एकादशी का व्रत रखने जा रहे हैं तो दसवीं तिथि को भोजन के बाद अच्छी तरह से दातुन कर लें ताकि अन्न का अंश मुंह में ना रहे। इसके बाद एकादशी के दिन सुबह उठकर व्रत का संकल्प कर शुद्ध जल से स्नान करना चाहिए। फिर धूप नैवेद्य करके सोलह सामग्री से भगवान विष्णु की पूजा करनी चाहिए और रात को दीपदान करना चाहिए। रात को भगवान विष्णु का भजन कीर्तन करना चाहिए और श्री हरि विष्णु से अनजाने में हुई भूल या पाप के लिए क्षमा मांगनी चाहिए। अगली सुबह स्नान करके पुनः भगवान विष्णु की पूजा करके ब्राह्मण को भोजन कराना चाहिए और उसके बाद व्रत का पारण करना चाहिए।
श्री युधिष्ठिर जी कहने लगे कि हे भगवान, श्रावण शुक्ल की एकादशी का क्या नाम है? इसका व्रत करने की विधि तथा इसका महात्म्य कृपया करके कहिए। मधुसूदन कहने लगे कि इस एकादशी का नाम पुत्रदा है। अब आप शांतिपूर्वक इसकी कथा सुनिए। इसकी कथा सुनने मात्र से ही वाजपेय यज्ञ का फल मिलता है। द्वापर युग के आरंभ में महिष्मती नाम की एक नगरी थी, जिसमें महीजीत नाम का राजा राज्य करता था। लेकिन पुत्रहीन होने के कारण राजा को राज्य सुखदायक नहीं लगता था। उसका मानना था कि जिसके संतान न हो उसके लिए यह लोक और परलोक दोनों ही दुखदायी होते हैं। पुत्र सुख की प्राप्ति के लिए राजा ने अनेक उपाय किए, परंतु राजा को पुत्र की प्राप्ति नहीं हुई। वृद्धावस्था आती देख राजा ने प्रजा के प्रतिनिधियों को बुलाया और कहा कि हे प्रजाजनों, मेरे खजाने में अन्याय से उपार्जन हुआ धन नहीं है, ना मैंने कभी देवताओं तथा ब्राह्मणों का धन छीना है, किसी दूसरे की धरोहर भी मैंने नहीं ली है। प्रजा को पुत्र के समान पालता हूँ, लेकिन फिर भी मेरे पुत्र नहीं है। मैं अपराधियों को पुत्र तथा बांधवों की तरह दंड देता हूँ। कभी कभी किसी से घृणा नहीं की, सबको समान समझा है। सज्जनों की सदा पूजा करता हूँ। इस प्रकार धर्मयुक्त राज्य करते हुए मेरे पुत्र नहीं है, सो मैं अत्यंत दुख पा रहा हूँ। इसका क्या कारण है? राजा महीजित की इस बात को विचारने के लिए मंत्री तथा प्रजा के प्रतिनिधि वन को गए। वहाँ बड़े बड़े ऋषि मुनियों के दर्शन किए। राजा की उत्तम कामना की पूर्ति के लिए किसी श्रेष्ठ तपस्वी को देखते फिरते रहे। एक आश्रम में उन्होंने एक अत्यंत वयोवृद्ध धर्म के ज्ञाता, बड़े तेजस्वी, परमात्मा में मन लगाए हुए निराहार, जितेंद्रिय, जितात्मा, जित क्रोध, सनातन धर्म के गूढ़ तत्वों को जानने वाले समस्त शास्त्रों के ज्ञाता महात्मा लोमश मुनि को देखा, जिनका कल्प के व्यतीत होने पर एक रोम गिरता है। सबने जाकर ऋषि को प्रणाम किया। उन लोगों को देखकर मुनि ने पूछा कि आप लोग किस कारण से आए हैं? मैं निस्संदेह आपका हित करूंगा। मेरा जन्म केवल दूसरों के उपकार के लिए हुआ है, इसमें संदेह मत करो।
उन लोगों ने आगे कहा कि हम लोग उसकी प्रजा हैं, अतः उसके दुख से हम भी दुखी हैं। आपके दर्शन से हमें पूर्ण विश्वास है कि हमारा संकट अवश्य दूर होगा, क्योंकि महापुरुषों के दर्शन मात्र से ही अनेक कष्ट दूर हो जाते हैं। अब आप कृपा करके राजा के पुत्र होने का उपाय बतलाइए। यह वार्ता सुनकर ऋषि ने थोड़ी देर के लिए नेत्र बंद किए और राजा के पूर्व जन्म का वृत्तांत जानकर कहने लगा कि यह राजा पूर्व जन्म में एक निर्धन वैश्य था। निर्धन होने के कारण इसने बहुत बुरे कर्म किए थे। यह एक गांव से दूसरे गांव व्यापार करने जाया करता था। एक समय ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की द्वादशी के दिन मध्यान्ह के समय यह, जबकि वह दो दिन से भूखा प्यासा था, एक जलाशय पर पानी पीने गया। उसी स्थान पर एक तत्काल ब्याही हुई प्यासी गौ जल पी रही थी। राजा ने उस प्यासी गाय को जल पीते हुए हटा दिया और स्वयं जल पीने लगा। इसलिए राजा को यह दुख सहने पड़ा। एकादशी के दिन भूखा रहने से वह राजा हुआ और गौ को जल पीते हुए हटाने के कारण पुत्र वियोग का दुख सहना पड़ रहा है। ऐसा सुनकर सब लोग कहने लगे कि हे ऋषि, शास्त्रों में हर पाप का प्रायश्चित भी लिखा हुआ है, अतः जिस प्रकार राजा का यह पाप नष्ट हो जाए, आप कोई ऐसा उपाय बताइए। लोमश ऋषि कहने लगे, श्रावण शुक्ल की एकादशी को, जिसे पुत्रदा एकादशी के नाम से भी जानते हैं, तुम सब लोग उसका व्रत करो और राजा के पूर्व जन्म का पाप अवश्य नष्ट हो जाएगा और राजा को पुत्र की प्राप्ति होगी। लोमश ऋषि के वचन सुनकर मंत्रियों सहित सारी प्रजा नगर को वापस लौट आई और जब श्रावण शुक्ल एकादशी आई तो ऋषि की आज्ञा अनुसार सबने पुत्रदा एकादशी का व्रत और जागरण किया। इसके पश्चात द्वादशी के दिन उसके पुण्य का फल राजा को दिया। उस पुण्य के प्रभाव से रानी ने गर्भ धारण किया और प्रसव काल समाप्त होने पर उसे एक बड़ा ही तेजस्वी पुत्र प्राप्त हुआ। इसलिए हे राजन, इस श्रावण शुक्ल एकादशी का नाम पुत्रदा एकादशी पड़ा और संतान सुख की इच्छा रखने वाले को यह व्रत अवश्य करना चाहिए। इसके महात्म्य को सुनने और पढ़ने से सब प्रकार के पाप नष्ट हो जाते हैं और मनुष्य इस लोक में संतान सुख भोग कर परलोक में स्वर्ग को प्राप्त करता है। इसी तरह और भी कथाएं सुनने के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा अवश्य लिखें। जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे।